नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Pankaj bhatia. आप मुझे देख रहे हैं मेरे YouTube channel ThePerfumeDoctor पर। टाइटल आप लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, थंबनेल आप लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। आज का जो हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन होने वाला है वो है sweet, Sour और Bitter, यानी कि मीठा, खट्टा या कड़वा। ये वीडियो थोड़ा सा लंबा ज़रूर होने वाला है, लेकिन ये वीडियो आपको इतनी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा कि आपको कौन से ओकेजन पर किस तरह का perfume लगाकर जाना चाहिए। मोस्टली यार हम लोगों के साथ ये होता है कि हम अपना स्ट्रॉन्ग वाला perfume लगाकर किसी पार्टी के अंदर चले जाते हैं और वहां पर हम लोग देखते हैं कि इंस्टेड ऑफ गेटिंग कॉम्प्लीमेंट्स लोग हम लोगों से थोड़ी सी दूरी बनाकर बात करते हैं, या फिर हम लोग अपने आउटडोर काम के लिए कुछ ऐसे लाइट perfumes लगाकर चले जाते हैं कि जिसकी खुशबू हम लोगों तक ही, खुद तक ही सीमित रह जाती है और किसी दूसरे के नाक तक नहीं पहुंच पाती। तो दोस्तों, इस विषय के बारे में और जानकारी लेने के लिए मैं आप लोगों से मिलता हूं इस वीडियो के अगले भाग में। मेरे साथ बने रहिए, आपको बहुत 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 इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मिलने वाली है आज। So friends, welcome back to this second part of the video. तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग यार शुरुआत करते हैं sweet perfume से, यानी कि मीठे perfume से। अभी मीठे perfumes को sweet perfumes इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनको बनाने में जो एलिमेंट्स इस्तेमाल होते हैं उनका जो बेस होता है, उनका जो सत्व होता है, उनका जो एसेंस होता है वो मीठा होता है। जैसे अभी वनीला हो गया, स्ट्रॉबेरीज हो गई, फिर उसके बाद आप लगा लीजिए ब्लूबेरीज हो गई, फिर उसके बाद आप लगा लीजिए फ्रूट्स हो गए सब तरह के, जैसे ऑरेंजेस हो गए, लेमन्स को सॉरी मैं इसके अंदर इंक्लूड इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं उसे एक सिट्रस और कड़वे फ्रूट के उसमें काउंट करता हूँ। एंड इसके अंदर संतरा हो गया, एप्पल्स हो गए, ग्रीन एप्पल हो गया। Green apple mostly green apple को लेकर लोग sweet perfume भी बनाते हैं और सिट्रस ही perfume में भी ग्रीन एप्पल का इस्तेमाल होता है। और आप लगा लीजिए काफ़ी सारे एक्चुअली जो फ्रूट्स हैं वो स्वीटनेस के अंडर आते हैं। फिर उसके बाद बारी आती है फ्लावर्स की। सारे के सारे फ्लावर्स ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट लाइक बेशक आपका रोज़ हो गया, चंपा हो गया, चमेली हो गया, या आपके जितने भी आप लगा लीजिए जो आ, जो जो गुड स्मेलिंग जो फ्लावर्स हैं वो सब sweet perfumes बनाने के लिए इस्तेमाल होते हैं। यार जो sweet आप बोल लीजिए कि जो स्वीटनेस है जो perfumes की, जो sweet perfumes होते हैं वो मोस्टली लेडीज़ के लिए बनाए जाते हैं, क्योंकि उसका रीज़न ये है कि यार जो मर्द होता है ना, जो मेल्स होते हैं वो फूलों की खुशबू से ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं। इसलिए जो फीमेल्स के जो अपोजिट यानी कि जो अपोजिट सेक्स के जो सेक्स के जो perfumes हैं वो आ, मीठे बनाए जाते हैं, फ्लावर बेस्ड बनाए जाते हैं, फ्रूट्स बेस्ड बनाए जाते हैं। और उसी तरीके से जो मर्दों के perfume हैं वो सारे के सारे पेट्रोल को यूज़ करते हैं, मतलब पेट्रोल के एलिमेंट को यूज़ करते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं, बहुत थोड़ा सा। विस्की के एलिमेंट को यूज़ करते हैं, वुड को यूज़ करते हैं, सिगार को यूज़ करते हैं, रम को यूज़ करते हैं। इस तरह के perfumes बनाए जाते हैं क्योंकि ये जो स्मेल्स हैं, ये जो Bitter स्मेल्स हैं, ये औरतों को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करती हैं। तो जो स्वीटनेस है वो मर्दों को अट्रैक्ट करती है और जो बिटरनेस है वो औरतों को अट्रैक्ट करती है, ऑपोजिट सेक्स को अट्रैक्ट करती है। तो ये जो रीज़न है, इसीलिए perfumes को डिफ्रेंशिएट किया गया है। अब यार ऐसा नहीं है कि sweet जो perfumes होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ लेडीज़ के लिए ही बनते हैं। Sweet perfumes मर्दों के लिए भी बनाए जाते हैं। जैसे आप लगा लीजिए पैको रबैन का पैको रबैन ब्लैक एक्सेस जो है, that is a very sweet perfume which is meant actually for the parties कि आप जा रहे हैं कहीं पे तीन चार घंटे के लिए, आपको एक बहुत बढ़िया सी खुशबू चाहिए तो आप पार्टी में वो perfume लगाकर जा सकते हैं। देखिए जो Sweet perfumes होते हैं ना, उनकी सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम होती है वो ये होती है कि Sweet perfumes के अंदर आपको लॉन्जिविटी बहुत कम मिलती है, तीन से चार घंटे की ही लॉन्जिविटी मिलती है, उससे ज़्यादा की लॉन्जिविटी नहीं मिलती। इसलिए आप देखेंगे कि लेडीज़ के जितने भी perfumes होते हैं वो हमेशा आपको ईडीपी में ज़्यादा मिलेंगे, ईडीटी में बहुत कम perfumes होंगे। जो Sweet perfumes होंगे ईडीटी के अंदर वो बने हुए हों। अगर कोई ऐसे perfumes होंगे तो वो इस तरीके के एलिमेंट्स को यूज़ करते हुए बनाए गए होंगे। They are more on the citrusy side instead being on the sweeter side. और uh, कोशिश उनकी यही होती है कि यार बेटर से बेटर लॉन्जिविटी मिले। अगर Sweet perfume लेडीज़ के लिए ईडीपी बनाते हैं तो उसकी आपको बत, आप लगा लीजिए उसकी लॉन्जिविटी लेडीज़ को, जो भी लेडीज़ देख रही हैं, आपको छः से आठ घंटे मिलेगी ईडीपी में और ईडीटी के अंदर चार घंटे मिलेगी। अगर मर्दों के लिए भी कुछ perfumes बनाए जाते हैं, आ, मर्दों के लिए भी कुछ Sweet perfumes बनाए जाते हैं, जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले मेंशन किया था कि पैको रबैन का ब्लैक एक्सेस एक मीठा perfume है। फिर उसके बाद एक फ्लावर बेस्ड perfume है आ, मशीनों का, which is called toy boy. तो मशीनों का एक रोज़ बेस्ड perfume है which is called toy boy, which is basically a sweet perfume and it is mixed with little bit of oud. काफ़ी रिचनेस प्रोवाइड करता है, काफ़ी रिफाइनमेंट प्रोवाइड करता है वो perfume को। और आप उस perfume की लॉन्जिविटी, मर्दों के लिए मैं ये बात कर रहा हूँ, उस perfume की लॉन्जिविटी आपको आराम से छः से आठ घंटे के आसपास मिल जाती है। अभी यार मुद्दे की बात यह है कि आपको Sweet perfumes आप कहाँ पर लगा कर जा सकते हो, ये मैं मेल्स को बोल रहा हूँ कि Sweet perfumes आप कहाँ पर लगा सकते हो। देखिए यार Sweet perfumes का इस्तेमाल आप वहाँ कर सकते हैं जहाँ आपको बहुत ज़्यादा आप अगर क्लोज एनवायरनमेंट में जा रहे हैं किसी and you want to you want a lot of attention of the opposite sex, तो आप उसको लगाकर जा सकते हैं। लॉन्जिविटी इसमें आपको तीन से पाँच घंटे की लॉन्जिविटी मिलेगी। सिलेज आपको काफ़ी मिल जाएगा। सिलेज होता है कि आपके टी शर्ट के अंदर कितनी देर तक की आ, वो perfume की खुशबू रहती है। Basically it doesn't travel to the other noses but it is there in your T shirt. Longevity की बात कर रहा हूँ मैं तो कि मतलब वो कितनी देर तक दूसरों के नाकों तक वो वाला perfume पहुँचता है, कितनी देर तक उसका उसका जो असर है वो रहता है। तो आप लगा लीजिए तीन से पाँच घंटे depending upon the this fact कि आपकी बॉडी कितनी हीट करती है। अगर आपकी बॉडी ज़्यादा हीट करती है तो वो perfume पाँच घंटे के बजाय तीन घंटे चलेगा। अगर आपकी बॉडी कम हीट कर हीटअप करती है तो वो तीन के बजाय हो सकता है छः घंटे भी चल जाए या पाँच घंटे चल जाए, ठीक है। तो अभी ये तो हुआ, हुआ यार स्वीटनेस की बात, sweet perfumes की बात, ठीक है। जहाँ तक लेडीज़ का सवाल है कि वो कब कब sweet perfume को यूज़ कर सकती हैं, यार आपको तो sweet perfume को ही यूज़ करना चाहिए हर समय। If you wish to get a lot of attention from the opposite sex, if you want to get a lot of compliments from the lot of sex, sorry, if you wish to get a lot of compliments from the opposite sex और people around you basically. So uh, ये तो बात हुई यार sweet perfumes की। अभी मैं आगे uh, इसके साथ साथ यार सॉरी मैं इसके साथ साथ ये भी चीज़ जोड़ना चाहता हूँ कि बहुत सारी लड़कियाँ क्या होती हैं यार, मर्दों के perfumes को इस्तेमाल करती हैं। तो ऐसा आप बिल्कुल मत कीजिए, ये आपको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि मर्दों को जो मर्दों के मर्द जो perfume इस्तेमाल करते हैं उसकी खुशबू अगर औरत की बॉडी से आती है तो ये बात उनको बिल्कुल पसंद नहीं आती। ये मैं अपने एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ, मुझे तो बिल्कुल ही नहीं आती है, लेकिन मैंने ये चीज़ बहुत सारे मेल्स को को मैंने ये सब चीज़ें एक्सपीरियंस करते हुए देखी हैं। मैं जाता हूँ लोगों से बात करता हूँ तो लोग मुझे बताते हैं कि यार उन्हें एक औरत की औरत से किस तरह की स्मेल वो एक्सपेक्ट करते हैं और किस तरह की स्मेल अच्छी लगती है। चलिए यार अभी आगे बढ़ते हैं यार, बात करते हैं सार perfumes की। सार perfumes यार, सार मतलब खट्टा, कुछ लोग इसको Sour भी बोलते हैं, सार भी बोलते हैं। So there has been a confusion between sour and sour. ये मतलब मैं तो कंफ्यूज हूँ एज ऑलवेज, क्योंकि हमारे यहाँ पे बोला जाता था, पहले बोलते थे कि सार सार कुछ नहीं होता, Sour होता है, Sour पंजाब में ऐसे बोलते थे। तो अभी जो खट्टे perfumes होते हैं उसमें कौन कौन से एलिमेंट यूज़ होते हैं यार, दे ऑलमोस्ट लाइक पच्चीस से ज़्यादा जो ऐसे एलिमेंट्स हैं जो आ, मतलब इस तरह के पच्चीस से ज़्यादा नींबू हैं जो आ, जो खट्टे में यूज़ होते हैं और मतलब perfume बनाने में, खट्टे perfumes बनाने के अंदर यूज़ होते हैं। और खट्टे का ये है कि जो।
सारनेस होती है perfumes के अंदर, वो उसको बेटर लॉन्जिविटी प्रोवाइड करती है as compare to the sweet elements. तो इसके अंदर बर्गामोट आ गया, लेमन आ गया, जूजू आ गया, जैसे इज़ेमिया के ल्यू क्लासिक जो है वो जूजू बोल रहा हूँ, सॉरी यूजू, तो वो यूजू फ्रूट के ऊपर वो बना हुआ है और थोड़ा सा इसमें आपको लॉन्जिविटी अच्छी मिल जाती है। और जितने भी स्पाइसी perfumes आते हैं वो भी खट्टे की श्रेणी में आ जाते हैं, जैसे एम्बर को बेस्ड करके कोई perfume बनाया है, या फिर आप लगा लीजिए कार्डमम को बेस करके कोई perfume बनाया है, या डिफरेंट जितनी अपने हमारे हिंदुस्तान के अंदर जो स्पाइसेस मिलती हैं, जो कि हिंदुस्तान एक तरह से बेस माना जाता है स्पाइसेस का, वही एक चीज़ है जिसको जिसको ढूंढते ढूंढते अंग्रेज़ यहाँ तक पहुँचे थे। तो ये सब चीज़ें जो हैं, जैसे दालचीनी का फ्लेवर हो गया और अपना इलायची का हो गया और अपना अनारदाना हो गया, तो ये सब चीज़ें यूज़ होती हैं खट्टा perfume बनाने के लिए। अब खट्टे perfume की मैंने आपको बता दी है कि कुछ लेडीज़ के perfume भी ऐसे हैं जो खट्टे होते हैं, लेकिन खट्टे और स्वीटनेस को मिक्स करके बनाया होता है वो perfume, तो वो ईडीटी वर्जन में आता है और वो लेडीज़ के लिए भी यूज़ होता है। अभी इज़ेमिया के ल्यू डिजी एक ऐसा perfume है मेल्स का जो खट्टे के लिए यूज़ होता है। फिर उसके बाद लेडीज़ का भी है that perfume, same perfume Issey Miyake L'Eau d'Issey ladies का है, वो भी एक ईडीटी perfume है, that is also not EDP, क्योंकि खट्टे में आपको ऑलरेडी लॉन्जिविटी अच्छी मिल जाती है। देखिए यार, कंपनीज जो होती हैं वो ज़्यादा लॉन्जिविटी वाला perfume दो कारणों से नहीं बनाती है। सबसे पहला कारण तो ये होता है कि अगर आप एक लंबे वाला perfume लगा लगाते हैं, जैसे मेरे पास भी लोग आते हैं, वो कहते हैं यार 24 घंटे वाला हमको perfume चाहिए। सबसे पहले तो ये बात यार, 24 घंटे के अंदर एक नॉर्मल इंसान 2 से 3 बार अपने कपड़े चेंज कर लेता है। पहले जो सुबह काम पर जाने वाले कपड़े वो पहनता है, फिर घर पर आके रिलैक्स्ड होने वाले या घर पर आके जब बाहर कहीं जाता है तब डिफरेंट कपड़े होते हैं, फिर उसके बाद रात को सोने के कपड़े डिफरेंट होते हैं। तो आठ तो 24 घंटे के अंदर आप 3 बार कपड़े बदलते हैं, तो आपको 24 घंटे वाले लंबे perfume के इस्तेमाल की ज़रूरत नहीं है। दूसरी चीज़ यार ये होती है, इसी का मैं पॉइंट नंबर ए बता रहा हूँ आपको कि उसके अंदर क्या होता है कि अगर आप लंबा perfume लगाते हैं, मतलब लंबी लॉन्जिविटी वाला perfume लगाते हैं, तो उससे क्या होता है कि आपका जो नोज़ है वो 24 घंटे एक ही स्मेल को ले रहा है, एक ही स्मेल को ले रहा है, तो अल्टीमेटली वो फिर सिर्फ कि इसी पर्टिकुलर स्मेल को पहचानेगा और वो भी उसकी जो स्मेल को पहचानने की जो कैपेसिटी है वो धीरे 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 करके कम होती रहेगी। ठीक है, now coming back to the main thing कि कंपनीज क्यों बनाती हैं छोटी लॉन्जिविटी मतलब सात से आठ घंटे तक के perfume मैक्सिमम ही क्यों बनाती हैं और 24 घंटे के perfume क्यों नहीं बनाती हैं। पहला पॉइंट तो मैंने आपको ये बताया कि आप नोज़ ब्लाइंड ना हो जाए। और दूसरी चीज़ ये होती है कि अगर ये मेरे बिजनेस के लिए ठीक नहीं है, मतलब जो अगर if I am the company, if I am the manufacturer, तो ये मेरे बिजनेस के लिए ही ठीक नहीं है कि मैं एक बहुत लंबी लॉन्जिविटी वाला perfume बनाऊं। यार उससे क्या होगा कि मेरी एक बॉटल को आप दो साल चला जाएंगे, जो बॉटल मेरी छः महीने चलनी चाहिए उसको आप दो साल चलाएंगे, तो इसका मतलब ये है कि आप मुझसे कम perfume खरीदेंगे। जो आप दो साल के अंदर चार बॉटल्स खरीदने वाले थे वो आप सिर्फ एक ही बॉटल खरीदेंगे, तो मेरे लिए ये घाटे का सौदा हो जाता है। इसीलिए कंपनीज ज़्यादा लंबी लॉन्जिविटी वाला perfume नहीं बनाती हैं। A, it is not beneficial for your nose, B, it is not beneficial for their own business. इसीलिए जो अभी जो मैं आपसे सिट्रसी perfume की बात कर रहा हूँ, तो इसमें आपको जो ईडीटी perfumes हैं वो ज़्यादा मिलेंगे, इसमें आपको ईडीपी perfumes बहुत कम मिलेंगे। तो जो स्वीटर वाली कैटेगरी है उसके अंदर आपको ईडीपी perfume बहुत ज़्यादा मिलेंगे और ईडीटी आपको बहुत कम मिलेंगे। ठीक है, मैं आशा करता हूँ कि ये बात मेरी आप समझ गए हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये perfumes आप कहाँ कहाँ लगा सकते हैं। देखिए, जितने भी सार perfumes हैं या जितने भी सिट्रसी perfumes हैं, सॉरी मैं थोड़ा सा देखिए, जितने भी सार perfumes हैं, जितने भी सिट्रसी perfumes हैं, इनको आप लगाने के लिए आप कहीं पर भी लगा जा सक लगा के जा सकते हैं, लेकिन जो इनका जो आइडियल जो एटमॉस्फेयर इनको चाहिए होता है कि बहुत ज़्यादा हीट का जब एटमॉस्फेयर है उसमें आप इसको लगा कर जा सकते हैं, दिन के टाइम पे, रात के टाइम पर नहीं, दिन के टाइम पर आप इसको लगा कर जा सकते हैं। फिर आप इनको हाई हीट में लगा कर जा सकते हैं। फिर जहाँ पर आप अगर क्लबिंग करने के लिए जाते हैं, क्लबिंग करने के लिए जाते हैं रात को, आप उसको वहाँ पर लगा कर जा सकते हैं। लेकिन आप एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि ये इनकी जो ये ऐसे perfumes होते हैं जो थोड़े थोड़े सिट्रसी होते हैं, मतलब ना कड़वाहट की तरफ होते हैं ना स्वीटनेस की तरफ होते हैं, बीच में होते हैं। तो आप अगर जितना अगर दिन में अगर आप इसके आठ स्प्रेज लगा रहे हैं तो रात में आपको इसके केवल और केवल चार स्प्रेज ही लगाने हैं। आठ स्प्रेज लगा कर जाएंगे तो यार दूसरे लोगों का नाक में जलन होने लग जाएगी, people will start avoiding you. ठीक है, मैं आशा करता हूं कि यार आपको मेरी बात अच्छे तरीके से समझ आ रही है। साथ साथ अभी मैं ट्रैवल करता हूं अपनी थर्ड कैटेगरी के ऊपर, which is the bitter perfume. यार Bitter perfume कौन से होते हैं, Bitter एलिमेंट्स आपको पहचानने पड़ेंगे कि कौन से होते हैं। Bitter एलिमेंट्स मैंने आपको वीडियो के थोड़ी देर पहले भी मैंने बताया था कि Bitter एलिमेंट्स होते हैं आपके वुड से रिलेटेड जितने भी हो गई चीज़ें, फिर वो बेशक आप लगा लीजिए ऊद हो गया आपका, ये Bitter में आता है। फिर आपकी पेट्रोल की स्मेल हो गई, ये Bitter में आता है। फिर आपकी विस्की की स्मेल हो गई, ये Bitter में आता है। रम हो गया, स्कॉच हो गया, फिर उसके बाद scotch and whisky are the same thing. So आपका जो सिगार की जो स्मेल होगी, चिररुट की जो स्मेल हो गई वो हो गई, तंबाकू की स्मेल हो गई, ये हो गई। देखिए ये सब एलिमेंट Bitter perfume के अंदर यूज़ होते हैं। और आपको क्यों Bitter perfume लगाना चाहिए sweet perfume के बजाय और सिट्रसी perfume के बजाय, ये बहुत खेल है बॉस, ये आप इसको बात को समझने की कोशिश कीजिए। देखिए Bitter जो perfume, अभी मैंने आपको बता दिया कि उसमें क्या-क्या एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है। और कुछ स्पाइसी perfume भी आप लगा लीजिए कि ये बिटरनेस के उसमें आ, में कैटेगरी में आ सकते हैं, जो मैं आपको आगे आने वाले टाइम में बताता हूँ। मैं तब तक सोच भी लूँगा कौन से <laughs> perfumes हैं, लेकिन कुछ ऐसे perfumes हैं। तो Bitter perfume में आप लगा लीजिए, आप इधर साथ साथ देखते रहिए, जैसे बेंटले इंटेंस फॉर मैन हो गया, ये एक Bitter perfume है। इसके अंदर यार Bitter perfume के अंदर मैं आपको बताऊं क्वालिटी क्या होती है कि जो Bitter perfumes होते हैं ना, ये ऑटोमेटिकली कन्वर्ट हो जाते हैं, थोड़ी देर में सिट्रसी होते हैं, फिर उसके बाद ये ऑटोमेटिकली स्वीटनेस की तरफ कन्वर्ट हो जाते हैं। तो Bitter perfumes जो होते हैं उसके अंदर आपको सबसे ज़्यादा लॉन्जिविटी मिलेगी, सबसे ज़्यादा लॉन्जिविटी मिलेगी as compare to the sweet perfume, as compare to the citrusy perfume. आपको Bitter perfume के अंदर सबसे ज़्यादा लॉन्जिविटी मिलेगी। अगर sweet perfume में आपको चार घंटे की लॉन्जिविटी मिल रही है और Sour perfume के अंदर आपको छः घंटे की लॉन्जिविटी मिल रही है, तो उस वही Bitter perfume के अंदर आपको आठ घंटे की लॉन्जिविटी मिलेगी, क्योंकि जो Bitter perfume होता है वो सिर्फ शुरू के चार घंटे तक अपनी बिटरनेस देता है। थोड़ा सा उसमें बिटरनेस का आपको एहसास होगा, नाक के अंदर थोड़ा सा आपको कड़वी कड़वी स्मेल आएगी, ठीक है। अब जैसे केवड़ा है, केवड़ा इज़ ए फ्लावर, ठीक है, लेकिन उसको जब मैं काउंट करूंगा उसको मैं Bitter perfume के अंदर काउंट करूंगा, क्योंकि उसकी जो स्मेल होती है वो वैसी होती है that it can only be included in the bitter perfumes. और अगर उसको संभाल कर यूज़ नहीं किया जाए ऊद के जैसा, तो वो अच्छे खासे आदमी का दिमाग ख़राब कर सकती है, सर में दर्द कर सकती है, मतलब सामने वाले का, आपका नहीं। क्योंकि हम लोगों को तो यार दस मिनट सिर्फ स्मेल आती है, फिर उसके बाद हम लोग एकस्टम हो जाते हैं उस स्मेल को। फिर उसके बाद Bitter perfume पहले चार घंटा Bitter रहता है, फिर उसके बाद धीरे धीरे उसका ट्रांजिशन फेज चालू होता है। तीन घंटे के बाद it become little bit on the citrusy side, अगर उसके अंदर कोई सिट्रस एलिमेंट्स हैं, और उसके बाद लास्ट के जो तीन घंटे होते हैं वो स्वीटनेस के ऊपर आ जाते हैं। ये मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ यार। मैं मेरे मेरे एक कस्टमर हैं, वो आ, उन्होंने मुझसे बेंटले इंटेंस फॉर मैन लिया और उन्होंने उसको लगाया, तो मैंने नोटिस किया कि ऑलमोस्ट लाइक सिक्स आवर्स के बाद, वो सुबह सुबह लगाते हैं नौ बजे के आसपास, तो चार घंटे जाने के बाद उनका जो perfume था, मतलब चार साढ़े चार बजे, तो उसमें से मतलब माइल्ड एक फूलों की खुशबू आनी शुरू हो गई, फूलों की खुशबू आनी शुरू हो गई, it turn towards the sweetness, ऐसा अल्ट्रा Sweet मतलब च्युइंगम की खुशबू आनी शुरू हो जाए उसमें से, या लेडीज़ perfume की खुशबू आनी शुरू हो जाए उसमें से, वैसा बिल्कुल नहीं होता है। लेकिन एक टिंज ऑफ स्वीटनेस, एक tinge of floweriness with the masculine factor in it, उस तरह की खुशबू आनी शुरू हो जाती है। और ये सिर्फ बेंटले इंटेंस फॉर मैन के लिए ही नहीं है, जितने भी Bitter perfumes होते हैं, जितने भी वुडी perfumes होते हैं, उन सब के साथ ये इस तरह की चीज़ होती है। अभी यार बात आती है कि वुडी perfumes आप कहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए यार, वुडी और इसमें कुछ स्पाइसी perfumes भी हैं, वो भी इस कैटेगरी में आते हैं। वुडी और स्पाइसी perfumes जो Bitter perfumes की कैटेगरी में आते हैं, वो आप यूज़ कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा बढ़िया इस्तेमाल की सर्दियों के अंदर कोई भी perfume आपका टिकेगा नहीं सिवाय these Bitter perfumes. आप इसको अपनी लेदर जैकेट के ऊपर लगा सकते हैं, लेदर जैकेट के साथ बहुत अच्छे से ये कॉम्प्लीमेंट करता है और उसके साथ उसका जो लेदर का की जो स्मेल होती है उसके साथ बहुत अच्छे से मिक्स हो जाता है और आपको बहुत अच्छी लॉन्जेविटी देता है। बाकी जो आपको मैंने लगाने का तरीका बताया ही है कि टेन, टेन सेंटीमीटर दूर से आपको लगाना है और आप उस, जो वो आपके जो लेंथ है टेन सेंटीमीटर की, इसको एक्सटेंड करके फिफ्टीन या ट्वेंटी सेंटीमीटर्स तक भी आप जा सकते हैं। तो आपको वो बहुत उसका स्प्रे है वो ऐसा जाने के बजाय फिर ऐसा ट्रैवल होता है and it is going to give you very good longevity. आपको जितना बड़ा एरिया मिलेगा आपको लॉन्जिविटी उतनी ज़्यादा मिलेगी। लेकिन आप ऐसा मत कीजिएगा कि आप इतना दूर से आर्म रख के सेल्फी <laughs> वाले उससे कि भाई मैं एक स्प्रे मारूं और पूरी मेरी बॉडी कवर हो जाए, वैसा नहीं चलता है, ठीक है। तो Bitter perfumes में आपको बहुत बढ़िया लॉन्जिविटी मिलेगी। आप कहाँ लगा कर जा सकते हैं? हाई कोल्ड टेम्परेचर्स के अंदर आप लगा सकते हैं, हाई हीट के अंदर आप लगा सकते हैं, उसमें भी आपको लॉन्जिविटी अच्छी मिलेगी। यार जब भी लगाएं कपड़ों के ऊपर ही लगाएं, बॉडी के ऊपर ना स्प्रे करें। मैं इसके अंदर घुसूंगा अगर तो दस मिनट और एक्सटेंड हो जाएगा वीडियो। तो आप जब भी लगाएं सिर्फ कपड़ों के ऊपर लगाएं। तो हाई हीट में लगा सकते हैं, कोल्ड के अंदर काफ़ी लगा सकते हैं, फिर हाई कोल्ड है जो वहाँ लगा सकते हैं। एंड जितने भी Bitter perfumes हैं आपके, ये Bitter perfumes आप यूज़ कर सकते हैं। वो लोग जिनको स्मोकिंग की आदत है, जो स्मोकिंग बहुत ज़्यादा करते हैं, दो यार smoking is injurious to health, I do not promote smoking at all, लेकिन मोस्टली लोग क्या करते हैं यार, स्मोक करते हैं, they are chain smokers, and उसके बाद ऊपर कोई वो Sweet perfume लगा लेंगे या कोई पार्टी perfume लगा लेंगे जो उनके चाचा ताया फूफा ने उनको गिफ्ट किया होगा या किसी दोस्त ने गिफ्ट किया होगा, या फिर वो उस तरह के perfumes आते हैं ना, वो हज़ार रुपये के चार वाले आजकल बहुत बिक रहे हैं छोटी छोटी बॉटल्स में, तो वो सब आप मत कीजिएगा। वो क्या होता है कि फिर वुड की स्मेल से के साथ कोई और Sweet चीज़ आप ऐड करके कोई तीसरे ही तरह की दुर्गंध निकलती है, सुगंध नहीं बोलूँगा मैं, कोई तीसरे ही तरीके की दुर्गंध निकलती है, तो वो सब चीज़ें आप मत कीजिएगा। वुडी जो perfumes होते हैं, जो Bitter perfumes होते हैं, वो स्मोक की स्मेल के साथ, जो आपकी सिगरेट की स्मेल है उसके साथ मिक्स होकर सिगरेट की स्मेल को दबा देते हैं, उसको थोड़ा सा स्वीटनेस पे कन्वर्ट कर देते हैं, उस स्मेल को fragrance के अंदर कन्वर्ट कर देते हैं। तो जितने भी स्मोकर्स हैं उनको सिर्फ और सिर्फ Bitter perfumes ही यूज़ करने चाहिए, क्योंकि जो सिगरेट की स्मेल है, जो चिररुट की स्मेल है, जो तंबाकू की स्मेल है, उसको ये सारे perfumes उससे काफ़ी मिलते जुलते हैं, कंपोनेंट्स काफ़ी हद तक सेम रहते हैं। इसीलिए जो जितने भी स्मोकर्स हैं या जितने भी सिगार पीते हैं लोग या जितने भी चेन स्मोकर्स हैं, जितने भी लोग सिगरेट पीते हैं, उनको Bitter perfumes ही इस्तेमाल करने चाहिए। दोस्तों ये वाली जो इन्फॉर्मेशन है यार, ये यूट्यूब से नहीं ली है मैंने, मैंने भी मैं भी काफ़ी सारे perfume के वीडियोस देखता रहता हूँ बीच बीच में। इनिशियली मैंने काफ़ी देखे थे, लेकिन ये जो मैं इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ये मैं अपने एक्सपीरियंस से शेयर कर रहा हूँ। मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं who are chain smoker, उनको मैंने ये वाले perfumes दिए हैं, उन पर ट्राई किए हैं, so I am able to speak about this fact on my in my videos. तो आप अगर Bitter perfume यूज़ करते हैं, स्मोकर हैं, आपको Bitter perfume यूज़ करना चाहिए, आपको अमेजिंग लॉन्जिविटी मिलेगी। अगर आप स्मोकर नहीं भी हैं तो भी आप Bitter perfume को यूज़ कर सकते हैं। लेकिन इसी एक चीज़ का ध्यान रखिए कि अगर आप डिस्कोथीक में जा रहे हैं या कुछ ऐसे इवेंट पर जा रहे हैं, जगराते में जा रहे हैं या कहीं पर भी ऐसी जगह जा रहे हैं जहाँ पर काफ़ी सारे लोग होने वाले हैं आस, आपके आसपास, तो वैसे केस में आप Bitter perfume का इस्तेमाल बिल्कुल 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 भी मत कीजिएगा। स्पाइसी जो अल्ट्रा स्पाइसी perfumes हैं उनका इस्तेमाल भी मत कीजिएगा। आप मीडियम स्पाइसी का इस्तेमाल कर सकते हैं, सिट्रस perfume का इस्तेमाल कर सकते हैं और सबसे बेस्ट आप sweet perfumes का इस्तेमाल कर सकते हैं। Sweet मिक्स विद ऊद, बहुत सारी वैरायटीज़ हैं यार मार्केट में। Sweetness mix with oud, rose mix with oud, chocolate mix with oud, saffron mix with oud, बहुत सारी चीज़ों की वैरायटीज़ हैं, आपको मिल जाएंगी ऑनलाइन। और अगर मेरे स्टोर से यार अगर आपको कुछ भी चाहिए तो मेरे स्टोर का एड्रेस ये दिया हुआ है इधर W W W G B fragrances dot O R G, यहाँ से आप ऑर्डर कर सकते हैं। या आप मुझसे बात करना चाहें अगर तो आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं 7021905004, डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर भी दिया हुआ है। तो दोस्तों आज का जो हमारा ये वीडियो था ये यहीं तक था। अगर इस टॉपिक के बारे में मेरे पास अगर मेरे दिमाग में कुछ अगर और विचार आता है तो definitely I am going to share over here only, आप लोगों के साथ मैं ज़रूर शेयर करूंगा। मैं ऐसी आशा करता हूँ, उम्मीद करता हूँ कि ये वाला वीडियो यार आपको मैंने जो कुछ बोला है उसका एक एक वर्ड आपको क्रिस्टल क्लियर आपके दिमाग में फिट हो गया है। आपको कोई भी किसी भी तरह की हेल्प चाहिए तो you can always message me. ये वीडियो यहीं तक था। मैं आशा करता हूँ आपसे अनएंडिंग प्यार आपका मिलता रहे और आपका सपोर्ट मुझे ऐसे ही मिलता रहे। Thank you so much. मैं ये this is my time pass, मेरी ये हॉबी है, तो मैं आपको सब चीज़ मीठा मीठा नहीं बताऊंगा, लेकिन जो एक्चुअल चीज़ होगी मैं वही आप तक डिलीवर करूंगा। ठीक है, बाय, टेक केयर। इसी थॉट के साथ मिलते हैं आप लोगों से बाद में। Happy independence day.